तो आज हम प्रिपार करने वाले हैं ब्रेट पिज़ा बहुत ही इजी है बिगनर्स के लिए तो जो भी इंग्रीडेंट्स आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं वो आप जरूर ले लीजे फिर यहां पर क्या करते हैं एक प्यास को छोटे-छोटे पीसेज में कट कर लीजे और आधा टोमेटो आप यूस कर सकते हो अगर आप टोमेटो लवर नहीं हो मेरी तरह तो उसको भी छोटे-छोटे पीसेज में कट करके एक बोल में आप रख लीजेए जैसे कि आपने देखा होगा मैं दो तरह का चीज यूस कर रही थी एक है चीज ब्लॉक और एक है स्लाइस चीज चीज ब्लॉक को ग्रेट करते करते हैं अब ही मैं यहाँ पर सॉस प्रिपेर कर रही हूँ सिंस में पास पिज़ा सॉस उस टाइम नहीं था तो मैंने मेयो लिया है दो टेबल स्पून के असपास आप ले लीचे और टोमेटो केचप वन अड़ हाफ स्पून के असपास आप किया है सारा को एक अच्छा सा मिक्स करके प्रॉपर सॉस बना लीचे अब हम क्या करेंगे गरम तवा पर थोड़ा सा बटर लगा के उसको चारो तरफ अच्छे से फैला लीचे जैसे तवा गरम हो जाए बटर के साथ तो अब हम जितने भी ब्रेट्स ले रहे हैं मैं इसको अच्छे से थोड़ा टोस्ट कर लीचे जादा क्रंची करने का जरुवत नहीं थोड़ा थोड़ा दोनों को एक ही साइड से टोस्ट कर लीचेगा अब टोस्ट होने के बाद यहाँ पर जो हमने सॉस बनाये थे वह यहाँ पर अच्छे से ब्रेट कर लीचे दोनों ही ब्रेड में और यहाँ पर मैं क्या कर रहे हूँ जो चीज स्लायस है वो दोनों ब्रेट के ऊपर एक-ईक Cheese स्लाइस लगा दी और फिर जो मैंने अपना प्याज और टमाटर कुट किया था उसके ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर दिया दोनों ही ब्रड के उपर। उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा और इगयनो दोनों ही ब्रड के ऊपर डाल देंगे और चिली फ्लेक्स पी आप डाल सकते हो आप चाहो तो उसके बाद मैंने यहां पर क्या क्या था लेजी अडिशन के लिए मैंने यहां पर चीज ग्रेट तो रखाई था साथ ही साथ एक स्लाइस ओफ चीज को छोटी-छोटी टुक्रे में तोड़कर उसके उपर डाल दिया फिर जो ग्रेट किया था वो भी उपर-उ के उसके बाद हम क्या करेंगे लो फ्लेम पे ही जो दोनों स्लाइस ओफ ब्रेड है उसको डाल करके ढग देंगे अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए जब तक चीज मिल्ट पूरी तरह ना हो जाए तो गाइज यह आपका ब्रेड पिंसा रेडी हो चुका है आप चाहो तो थोड़ा और गयानो और ऊपर से स्प्रेड कर सकते हो और चीज ब्लॉक ऊपर से जो था वो पूरी तरह हुआ नहीं था बट थ्रस्ट में बहुत ही सही टेस्ट आ रहा है आप पे डिपेंड करता है आप आड करना चाहो तो कर सकते हो और नहीं तो स्किप कर सकते हो चीज ब्लॉक को सो ताट इट गाइज थैंक यू फर वाचिंग